Students, नमस्कार, I am Dr. Santu Sharma, Department of Partnering, Government PG College जालावाड आज हम पढ़ेंगे मालवेसी फैमिली, मालवेसी किसी भी टेक्सोनॉमिक जब हम फैमिली का स्टुडी करते हैं तो हम किसी एक फ्लार को कंसीडर कर लेते हैं जो कि उसका री प्रेजन्टेटिव मेंबर है ताकि उसके चैक्टर्स को इजीली समझा जा सके मालवेसी जो फैमिली है, वो सौफनिंग है, मतलब मैलो फैमिली को बिलॉग कर, मैलो जो है ये फैमिली भी कहलाती है और बैंथम हुकर के, जो कि हमें इंडियन बैंथम हुकर के क्लासिफिकेशन को फॉलो करते हैं तो इसके सिस्टेमेटिक पॉजिशन में ये एंज्योस पर में डिविजन को बिलॉग करती है, डाई कॉटिली इसका सब डिविजन है क्योंकि ये जो है इसके अंदर दू कॉटिली प्रेजेंट होते है, क्लास जो है वो पॉलिपिटेली है, क्योंकि पैटर्स जो होते है, वो free होते है, korula के अंदर यहते भी patterns होते हैं, they are not fused to each other, series जो है वो इसके थालेमी फ्रोरी होती है, and Malwell's order को यह family जो है, वो belong करती है, अगर हम इसके salient features, मतलब कुछ ऐसे peculiar features, किसी भी family के, जिनके जो की, उसका identification है, अगर हम उन characters को बोलते हैं, तो हम किसी भी family को पहचान सकते हैं, तो they are known as salient feature, और we can say the diagnostic feature of that family, इस family के most of the members जो है, वो शरब होते हैं, और इसके जो लीफ होती हैं, steppuse इसमें present होते हैं, और steelate type के hairs जो है, वो leaves पर present होते हैं, steelate का मतलब होता है, तारेनुमा, और इसका inflorescence जो है, वो solitary axillary है, solitary axillary का मतलब होता है, leaf की axil में, leaf की कक्षा के अंदर एक single flower जो है, वो present है, flower के अंदर जो है, वो calyx के नीचे की तरफ, apicalyx का group होता है, और इसके अंदर जो twisted type के जो है, वो इनका arrangement होता है, जो stamens होते हैं, उनमें क्या होते हैं, कि indefinite number of stamens होते हैं, और ये milker के एक staminal tube बनाते हैं, और ये जो है condition क्यालाते हैं, क्योंकि इनके सारे stamens जो होते हैं, उनके enter free होते हैं, और filaments जो होते हैं, वो अदलब वो fuse हो जाते हैं, और ये become a tube-like structure, and that condition is known as mona adelphus condition, और इनके जो enter होते हैं, उसमें single lobe होता है, यानि वो जो है, monothecus condition क्यालाती है, ये, जो हमारे staminal tube इसमें present होती है, और जो अगर हम बात करें, गाइनोशियम की, तो वो बाई से multi-carpillary होती है, sincarpus है, क्योंकि इनमें carpal जो होते हैं, वो जुड़े होए रहते हैं, और ये exile placentation इनके अंदर पाया जाता है, जैसे कि आप diagram के अंदर देख रहे हैं, वो ही इसके अंदर calyx है, और staminal जो tube है, वो आपको नजर आ रही है, उपर के तरफ 5 stigma इसमें present होती है, और ये जो यलो कलर के आपको नजर आ रहे हैं, वो इसके क्या है, एम्थर्स है, जो की free है, और monothecus condition के अंदर है, यहाँ पर आप फ्लार जो है, complete फ्लार देख पा रहे हैं, और साथी साथ जो है, वो इसके अंदर आपने ls और फ्लार भी हम देख रहे हैं, जब भी हम किसी फ्लार को, किसी family के अंदर किसी फ्लार को describe करते हैं, तो हमें उसका ls यानि longitudinal section लेना होता है, इस फ्लार के अंदर आप देख रहे हैं, कि एक steminal tube जो है, उसका formation हो रहा है, और यह steminal tube जो होती है, वो हमारे stigma के चारो तरफ उपसित होती है, और stigma जो होती है, जो यह शो कर रहे है, कि यह जो है, वो pentacarpulary फ्लार है, इसके अंदर जो हमारे anthers होते हैं, वो raniform या kidney shape के इसमें present होते हैं, क्योंकि इसके अंदर यह जो है, दो इसमें chambers होते हैं, लेकिन इसमें anther lobe जो होगा, वो एक ही होगा, इसलिए यह condition जो है, वो monothecas condition कहलाती है, अगर हम floral formula या floral diagram देखते हैं, इस family के अंदर, तो जूकि इस flower जो होता है, उसके नीचे के तरफ इसके अंदर, apicalyx होता है, मतलब calyx से पहले जो है, वो apicalyx इसके अंदर उपसित होता है, यह इसके अंदर विशेश्टा होती है, और generally जो apicalyx होते हैं, उनके अंदर जिसे मालवा है, मालवा के अंदर तीन पाये जाते हैं, यूरीना में पांच होते हैं, यानि की bractiolates का एक चक्र पाये जाता है, जिसको की apicalyx कहते हैं, इसके अलावा cida और abutilon जो होता है, उसमें यह apicalyx completely absent होता है, कैलyx के अंगर हम बात करें, तो उसके अंदर पांच जो हैं, वो sapos होंगे, और वो gamo sapos होंगे, जो की जुड़े होए रहते हैं, और यह आपस में velvet, आप देख रहे हैं, कि जो second जो है, जो वर्ड पाया जा जो हमारे saples होते हैं, दूसरे saples हों तो उनके किनारे आपस में, एक दूसरे के सामने होते हैं, कुरूला जो होता है क्योंकि त्योंकि अमें नंबर के चक्र को देखेंगे तो जो है एक अंदर आ रहा है एक बाहर आ उसका किनारा और यह आपस में जुड़े हुए नहीं है और इसलिए इनका जो एस्टिवेशन है वो ट्विस्टेड एस्टिवेशन कहलाता है अगर हम एंड्रोशियम के बाद करें आप एक गोल तर रिंग देख रहे हैं और इस रिंग के उपर जो है वो एंथर लगे हुए ह यह रिंग जो है शो कर रही है स्टैमिनल टूब को बना रही है और जो हमारे इंडेफिनिट नंबर के अंदर हमारे जो स्टैमन्स होते हैं वो इंडेफिनिट नंबर होते हैं तो इस चक्र के चाहँ दरब बहुत सारे बने हुए और यह उल्टी तरफ की तरफ बने हुए ह रैनीफॉरम है यानि kidney की शेप के अंदर हैं और साथ ये जुड़े हुए हमारे पैटल से तो जो एंडूशियम होता है अगर पैटल से जुड़ा हुआ रहता है, मतलब कुरूला से जुड़ा हुआ रहता है यानि सेंटर जो है जो पेंटा कापलरी है जो कि पाँच चैमबर में डिवाइड़ है और उनके सेंटर एकसे से जो है वो ओब्यूल्स अराइज हो रहे हैं यह इसका स्टूरेंट्स आपको जब भी हम हमें क्योंकि हम जो मेरा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें मैं आपको प्रैक्टिकली फ्लार के वारे में फ्लार लेकर के आई विल एक्स्प्लेइन यू तो आप इसके क्याक्टरिस्टिक फीचर्स को याद कर लीजे इनको समझ ल जो कि वह कहलाता है इसके अलावा पारस और जिसको की थैसैया पोपल्निया जो है वह वह कहा जाता है गुछ ऐसे फ्लांटो पीने में प्लांट भी एसस glucose के उसमें पाई यह उनल से य 처 Yeah. युरिना लोबिटा की जो रूट होती है और उसकी पार्ख हो उससे हाइड्रोफोबिया का उपचार किया जाता है इसके अलावा मालवा वर्टी सिलेस्टा की जो जड़ है वह भी इसका भी बैडिसनली इंपोर्टेंट है तो इकुल मिलाके यह फैमिली जो होती है वह कहा जाता है जिससे कि हमें बोरिया या रसी बनाने के अंदर इसको काम में लिया जाता है अबल मौस का सैस्कूलेंटम यानि भिंडी यानि जो हमारी है वह वेजिटेबल भी इसी फैमिली के अंदर आती है तैंक्यू सू मच और हम इस इसका जो इस फैमिली है इसका प्राक